नमस्कार दर्शकों, ग्रैंड ACN न्यूज़ की खास पेशकश हेलो डॉक्टर में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। हेलो डॉक्टर के तहत हम आपको रोगों से संबंधित चिकित्सकों से रूबरू कराते हैं, उनके उपचार किस तरह हैं इसके बारे में डॉक्टर से चर्चा करके बताते हैं। इसी संदर्भ में आज हमारे स्टूडियो में दो चिकित्सक हैं जो कि नवजात शिशु एवं बाल रोग विशेषज्ञ हैं। ये हैं भूपेंद्र ढवले जी, जो कि वर्तमान में भी बी एम शाह हॉस्पिटल में अपनी सेवाएं दे रहे हैं, और दूसरे हैं डॉक्टर स्वदेश वर्मा जी हाँ, एमडी पीडियाट्रिक्स नियोनेटोलॉजी फेलोशिप इन्होंने एम्स से की हुई है। तो सबसे पहले हम स्वागत करेंगे भूपेंद्र ढवले सर का। सर, आपका स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
Thank you.
सर, सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगी कि जो नवजात बच्चे होते हैं, प्रसव होता है, उसके बाद में अक्सर उनमें ना पीलिया का गुण देखा जाता है। ऐसा क्या, किन कारणों से पीलिया होता है और उसके बचाव क्या है, किस तरह से उसका अपन यानी बच्चे को पीलिया से बचा सकते हैं?
पहले तो मैं एशियन ग्रैंड न्यूज़ को धन्यवाद देना चाहूँगा हमें यहाँ पे आमंत्रित करने के लिए। बात रही अभी पीलिया की, तो पीलिया किसे कहते हैं? पीलिया तो आँखों में या स्किन का जो पीला कलर हो जाता है उसे पीलिया कहते हैं। पीलिया क्यों होता है? तो पीलिया एक शरीर में एक गुणधर्म गुणधर्म रहता है जिसको हम बिलीरुबिन बोलते हैं, उसके बढ़ने के कारण पीलिया होता है। तो बिलीरुबिन आता कहाँ से है? शरीर में एक रक्त पेशी होती है जिसको हम आरबीसी बोलते हैं, उससे यह पीलिया का गुण, ये बिलीरुबिन उसी से आता है। तो ये बिलीरुबिन जो आता है वो लीवर के मार्फत अपने स्टूल में और यूरिन में चला जाता है, जिसकी वजह से पीलिया का रूपा जो गुणधर्म है वो शरीर में बढ़ता नहीं है। बहुत बार क्या होता है कि अगर मदर माँ का ब्लड ग्रुप ओ पॉजिटिव रहा या बच्चे का ए या बी पॉजिटिव रहा तो उसके वजह से पीलिया पीलिया का रूपा पीलिया की जो मात्रा है वो ज़्यादा मात्रा में बढ़ सकती है। और भी कारण रहते हैं, जैसे कि अगर लीवर में कोई कमजोरी रही या लीवर में कोई बीमारी रही या और कोई जेनेटिक कारण रहे जिसमें लीवर खराबी आ रही है, या कोई ऐसी बीमारी जिसमें जैसे सिकल सेल, थैलासीमिया, जिसमें जो आरबीसी है, जो लाल रक्त पेशी है, जल्दी से जल्दी ख़त्म हो जाती है। मतलब उनका जो आयु है, लाल रक्त पेशी का आयु है नब्बे से इक्कीस एक सौ बीस दिन का रहता है। पर होता है नवजात शिशु में कि उनका जो आयु है आरबीसी का या लाल रक्तपेशी का, वो नब्बे दिन से कम हो जाता है। इसी कारण बच्चों में बहुत बार दूसरे दिन से पीलिया का दिखना सामान्य है। अगर पीलिया पहले दिन दिखता है या चौदह दिन के बाद दिखता है तो उसको हम बीमारी कह सकते हैं। नॉर्मली सारे बच्चों में दूसरे दिन से पीलिया का जो दिखना है वो नॉर्मल होता है।
सर, बीच में पूछना चाहूँगी, क्या मैक्सिमम ज़्यादातर बच्चों में पीलिया के गुण पाए जाते हैं?
हाँ, मैक्सिमम जो बच्चे पूरे नौ महीने बाद पैदा होते हैं उसमें साठ से अस्सी प्रतिशत बच्चों में, सारे बच्चों में पीलिया की मात्रा आ सकती है या पीलिया दिख सकता है। पर जो बच्चे प्रीटर्म होते हैं, जो सैंतीस हफ्तों से पहले पैदा होते हैं, उनमें 80 टू 90 परसेंट बच्चों में पीलिया की मात्रा दिख सकती है।
बहुत अच्छी जानकारी दी सर आपने पीलिया को लेकर। हमारे साथ मौजूद हैं अभी डॉक्टर स्वदेश वर्मा सर। तो मैं डॉक्टर साहब आपसे जानना चाहूँगी कि जो नवजात होते हैं, न्यू बॉर्न बेबी होते हैं, उनको माँ का दूध कितना आवश्यक है?
ग्रैंड एशियन न्यूज़ चैनल का बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आप डॉक्टर्स के माध्यम से यहाँ लोगों को बच्चों के बारे में जानकारियाँ दे रहे हैं। नवजात शिशु में माँ का दूध बहुत आवश्यक है, इसके अनेकों फ़ायदे हैं। जैसे कि न्यूट्रिशंस की अगर हम बात करें तो बच्चे के माँ के दूध में प्रोटीन की जो मात्रा होती है वो वे प्रोटीन होता है, सत्तर परसेंट तक वे प्रोटीन होता है और गाय के या भैंस के दूध में लगभग अठारह परसेंट तक वे प्रोटीन होता है। बाकी केसीन प्रोटीन होता है, केसीन प्रोटीन अच्छे से डाइजेस्ट नहीं होता। तो जो ये वे प्रोटीन है ये ईजिली डाइजेस्टेबल फॉर्म है और बच्चे को बिल्डिंग ब्लॉक बोलते हैं, बच्चे को बनाने में प्रोटीन की बहुत मदद चाहिए होती है। फिर हम फैट की बात करें तो जो फैट होता है माँ के दूध में वो ईजिली डाइजेस्टेबल फॉर्म है, वो किसी भी फार्मूला फ़ीड में या गाय या भैंस के दूध में उतनी मात्रा में नहीं हो सकता। उस क्वांटिटी तो होती है बट क्वालिटी नहीं हो सकती जिसका एब्जॉर्प्शन हो पाता है। तो वो एब्जॉर्प्शन जो होता है, पचना जो है वो माँ के दूध से ही होता है। इसके अलावा जो फैट है उसमें डीएचए और एआरए होता है, डोकोसा हेक्सिनोइक एसिड, ये एक ऐसा तत्व है जो बच्चे के ब्रेन की ग्रोथ के लिए बहुत आवश्यक होता है। अक्सर कुछ रिसर्च हैं जो अदर कंट्रीज़ में, फॉरेन कंट्रीज़ में की गई हैं, उसमें ऐसा देखा गया है कि अगर बच्चे को एटमॉस्फेयर सेम दिया जाए, केवल डिफरेंस रहे, दो बच्चे हैं, दोनों को सेम एटमॉस्फेयर मिला है, बस डिफरेंस है एक बच्चे को माँ का दूध दिया है, एक बच्चे को बाहर का दूध दिया है, तो जिस बच्चे ने माँ का दूध पिया है उसके ब्रेन की ग्रोथ ज़्यादा होती है, उसका आईक्यू लेवल दूसरे बच्चे के कंपेयर में लगभग आठ से दस ज़्यादा होता है। इसके अलावा जो कार्बोहाइड्रेट है वो बच्चे के स्टूल को, मोशंस को सॉफ्ट करता है, तो बच्चे को कॉन्स्टिपेशन होने का खतरा कम हो जाता है। साथ ही इसमें कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो बच्चे की इम्यूनिटी बढ़ाते हैं, लैक्टोफेरिन्स होते हैं, इम्यूनोग्लोबुलिन्स होते हैं माँ के दूध में, जो अंदर से इंटेस्टाइन के अंदर को लाइन अप कर लेते हैं, जिसकी वजह से जब जैसे ही कोई बैक्टीरिया बच्चे के पेट में जाएगा तो ये उसको मार देते हैं और बच्चे को इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं। कुछ ग्रोथ फैक्टर्स होते हैं जो बच्चे की ग्रोथ के लिए आवश्यक होते हैं, जैसे कि एपिडर्मल ग्रोथ फैक्टर है, इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर है, ये बच्चे की ग्रोथ अच्छे से करवाते हैं। इसके अलावा बहुत से बेनिफिट्स माँ को भी हैं, जैसे माँ का वज़न कम करना। डिलीवरी के बाद, डिलीवरी के समय माँ का वज़न काफ़ी बढ़ जाता है, दस बारह किलो, तो डिलीवरी के बाद बच्चा अगर फीडिंग करेगा, छः आठ महीने अच्छे से फीडिंग करेगा तो माँ का वज़न कम होता है। माँ को कुछ कैंसर जैसे ब्रेस्ट कैंसर होने के चांसेस भी कम होते हैं। साथ ही लैक्टेशनल एमिनोरिया मीन्स बच्चा अगर दूध पिएगा तो माँ को पीरियड्स उस ड्यूरेशन में पीरियड्स नहीं आते, जिसकी वजह से तुरंत प्रेगनेंसी होने का खतरा रुक जाता है, क्योंकि अगर इतनी जल्दी दोबारा प्रेगनेंसी हो गई तो आमतौर पर उसका रिजल्ट अच्छा नहीं होता है, तो उसमें भी बेनिफिट करता है। इसके अलावा दो बातें और मैं अब हमारे जो दर्शक इस वीडियो को देखेंगे उनसे दो बातें और मैं बताना चाहूँगा कि बच्चे को माँ का दूध कब पिलाना चाहिए। तो अगर नॉर्मल डिलीवरी है, जितना जल्दी हो सके, माँ अगर लेबर रूम में बच्चा डिलीवर्ड हुआ है तुरंत अगर आप पिला सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, जितना जल्दी हो सके पिलाना है। अगर ऑपरेशन से हुआ है तो भी कोशिश करना है कि एक आध घंटे के अंदर हम माँ का दूध पिलाएं। शुरू के तीन दिन जो दूध आता है माँ को, वो कोलेस्ट्रम उसको बोलते हैं, गाढ़ा दूध होता है। उसमें कुछ आवश्यक तत्व जैसे इम्यूनोग्लोबुलिन्स होते हैं जो इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं, एंटीबॉडीज़ होती हैं, वो एंटीबॉडीज़ बच्चे को बहुत लंबे समय तक प्रोटेक्शन देंगी। वो वो शुरू के तीन दिन में ही है। अगर वो तीन दिन निकल गए, अक्सर होता है कि सिजेरियन हुआ, ऑपरेशन हुआ, बच्चा डिलीवर्ड हुआ तो माँ को तकलीफ होती है, एक दिन दो दिन माँ दूध नहीं पिलाती। तो ऐसा नहीं करना है, आपको बच्चे को दूध पिलाना है, क्योंकि शुरू के तीन दिन में ही उसको एंटीबॉडीज़ मिलेंगे, उसके बाद नहीं मिलेंगे। एक दूसरी परेशानी जो हम कॉमनली देखते हैं, हमारी ओपीडीज़ में आती हैं, कि बच्चे को माँ दूध पिलाती है, जैसे उनका कंप्लेंट होती है कि बच्चे को हमने पाँच मिनट एक तरफ से पिलाया, पाँच मिनट दूसरी तरफ से पिलाया, और उसके बाद भी उसका पेट नहीं भरता है, तो हमें मजबूरी में बाहर का दूध देना पड़ता है।
सर, मैं वही पूछना चाह रही थी, जैसे कई भगवान ना करे कई बच्चों की माँ पहले पैदा करके ही बच्चे को स्वर्ग सुधार जाती है या किन्हीं कारणों से नहीं रहती, या कई ऐसा बच्चे को कई रहते हैं ना बाहर भी भेज दिए रहते हैं बच्चों को, कई ऐसा अपराध वो करते हैं, तो ऐसे बच्चों का माँ का दूध तो उसको नहीं मिल पाता है, वो उसको कैसे पिलाना पड़ता है?
थोड़ा डिफिकल्ट होता है जिन बच्चों को माँ का दूध नहीं मिलता, जो मैंने आपको फ़ायदे बताए वो सारी चीज़ें उसको उतने अच्छे से नहीं मिल पाएंगी। बट फिर जो रिकमेंडेशंस हैं, जो गाइडलाइंस हैं, वो ये कहती हैं कि माँ के दूध के जैसे कुछ फार्मूला फीड बनाए जा रहे हैं, कोशिश की जा रही है कि उसके जैसा बनाया जाए, एग्जैक्टली पॉसिबल नहीं है सेम बना पाना। तो सेकंड कंडीशन में चॉइस अगर हम हमें करना ही पड़ेगा तो फिर अगर माँ अवेलेबल नहीं है किसी कारण से, तो उस कंडीशन में फिर फार्मूला फीड जो आते हैं आप उसका यूज़ कर सकते हैं।
सर, जिन बच्चों को माँ का दूध नहीं मिल पाता है उनमें आने वाले समय में क्या क्या बीमारियाँ ऐसी देखी जाती है?
जिन बच्चों को माँ का दूध नहीं मिलता उनका प्रॉपर उतने अच्छे से इम्यूनिटी डेवलप नहीं हो पाती है। साथ ही अगर माँ का दूध नहीं मिलता है तो लोग क्या करते हैं, अक्सर बाहर का जो दूध है उसको बॉटल से पिला देते हैं। तो जब बच्चा बॉटल से दूध पीता है तो बॉटल का जो निप्पल होता है उसको क्लीन कर पाना हर बार उतने अच्छे से पॉसिबल नहीं होता है। ऐसे में बच्चे को बार बार इन्फेक्शंस होते हैं, उसको डायरिया हो सकता है। अगर गाय का दूध पी रहा है या भैंस का दूध पी रहा है तो कभी-कभी इनसे एलर्जी होती है। ये एलर्जी इतनी सीवियर होती है कि कभी-कभी तो पॉटी में, मोशंस में ब्लड आना शुरू हो जाता है बच्चे के। साथ ही हमें लॉन्ग टर्म अगर देखें तो इन बच्चों को बार बार सर्दी खांसी, एलर्जी की वजह से भी ऐसी परेशानियां आ सकती हैं। बार बार सर्दी खांसी होना, सांस की तकलीफ़ें आना, ये परेशानियां भी देखी जाती हैं। ओवरऑल इम्यूनिटी उनकी कम रहती है और इन्फेक्शन के चांसेस ज़्यादा होते हैं।
माँ का दूध अगर बच्चा पी रहा है तो किस कंडीशन में पीना चाहिए, इसको कितना टाइमिंग का उसका ख्याल रखना चाहिए माँ को? और
बिल्कुल, मैं इसी बात को बताना चाह रहा था कि जैसे कई बार ओपीडी में आते हैं कि एक दोनों तरफ से दूध पिया उसके बाद भी पेट नहीं भरा, तो उन माओ को मैं सलाह देना चाहूँगा कि बच्चे को एक बार में एक ही तरफ से दूध पिलाना है। जैसे कि आप मान लीजिए दो बजे दूध पिला रहे हैं तो उसको एक ही तरफ से पिलाएंगे और अगले दो तीन घंटे बाद जब दूसरी तरफ से दूध पिला रहे हैं तो फिर दूसरी तरफ से कराएंगे, क्योंकि शुरुआत में जो पाँच से दस मिनट तक मिल्क आता है वो पतला मिल्क होता है, उसमें प्रोटीन्स होते हैं, साथ में वाटर कंटेंट ज़्यादा होता है और दस मिनट के बाद जो मिल्क आएगा उसमें फैट कंटेंट होता है। तो क्या होता है, जब बच्चा पाँच मिनट एक तरफ से पिएगा, दूसरी तरफ से पिएगा पाँच मिनट, तो दोनों तरफ से उसको पतला मिल्क मिल गया है, जिससे उसका पेट नहीं भरेगा और वजन भी नहीं भरेगा। ऐसी कंडीशन में आपको दूध बाहर का देना पड़ता है। अगर आप एक बार में एक ही तरफ से दूध पिलाएंगे, दस से पंद्रह मिनट तक अगर बच्चा दूध पीता है एक ही तरफ से पंद्रह मिनट, तो उसने फैट वाला मिल्क भी ले लिया है, साथ में वाटर कंटेंट भी ले लिया है, उसका पेट भी भरेगा, वजन भी बढ़ेगा और आपको बाहर के दूध देने की आवश्यकता कम पड़ेगी।
सर बैठे हैं काफ़ी समय से, उनसे जानना चाहूँगी सर कि बच्चा जब पैदा होता है, अभी तो हमने उसके दूध को लेकर के और कैसा उसको खान पान होना चाहिए इस पर हमने चर्चा कर ली, अब समय आता है टीकाकरण का, तो क्या सही समय होता है और कौन कौन से टीके बच्चे को लगने चाहिए?
टीका, टीकाकरण का पहले तो जान लेना चाहिए कि टीका होता क्या है, है ना। तो टीका एक आ, कोई भी जंतु का एक मृतक फॉर्म या उसका कुछ घटक या उसका एक निष्क्रिय घटक वो शरीर में इंजेक्शन के मार्फत या दवाई के मार्फत मुंह से दिया जाता है, जिसके वजह से क्या होता है कि अपने शरीर में एंटीबॉडीज़ तैयार होती है, एक लिम्फोसाइट नाम के सेल रहते वो तैयार होते हैं जो हमें उस बीमारी से बचाव करने में मदद करते हैं। इसलिए जब भी कोई बीमारी अगर हो जाएगी या कोई जंतु शरीर में जाता है तो उसके खिलाफ ये एंटीबॉडीज़ ऑलरेडी रहती है शरीर में और जो लिम्फोसाइट रहते हैं उसके कारण ये बीमारी नहीं होती है। इसलिए ज़रूरी होता है कि कोई बीमारी अगर प्रिवेंट करना है, उससे दूर रहना है तो हमें टीकाकरण करना ज़रूरी होता है। इसलिए बोलते हैं, हमें ये भी बोलते हैं कि prevention is better than cure. तो कोई बीमारी हो उससे पहले ही अगर टीका ले जाते हैं तो हम हम उस बीमारी से बच सकते हैं। अभी टीकाकरण का सही समय तो ये है कि शुरुआत में जब बच्चा पैदा होता है उसी दिन 24 घंटे के अंदर हम तीन टीके टीके दिए जाते हैं, जैसे कि O P V, B C जी और हेपेटाइटिस बी का वैक्सीन दिया जाता है। नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल के अनुसार जो आंगनवाड़ी प्राइमरी हेल्थ सेंटर है वहाँ पर जन्म के समय डेढ़ महीने में, ढाई महीने में और साढ़े तीन महीने में टीका दिया जाता है। उसके बाद आता है नौ महीने में, नौ महीने का टीका होता है वो जो एम एम आर होता है, और डेढ़ महीने का जो इंजेक्शन होता है उसमें पेंटा वैक्सीन रहता है, जिसमें पांच घटक रहते हैं, डी पी टी रहता है, हिब रहता है और हेपेटाइटिस बी रहता है। और एक पोलियो का इंजेक्शन भी आज शुरू हुआ है। शुरुआत में तो ओरल पोलियो का जो वैक्सीन रहता है तो ओरल फॉर्म में आता है, पर 2016 से ये इंजेक्शन फॉर्म में भी दिया जाने लगा है।
फिर पंद्रह महीने में एमएमआर का वैक्सीन होता है, फिर डेढ़ साल में बूस्टर होता है, पहला बूस्टर, फिर साढ़े चार साल में दूसरा बूस्टर होता है और दस साल में टी टी का इंजेक्शन लगाया जाता है। इसके अलावा भी ऑप्शनल ये तो गवर्नमेंट में दिए जाते हैं, पर काफ़ी वैक्सीन है जो गवर्नमेंट में नहीं दिए जाते हैं, जैसे टाइफाइड का वैक्सीन। टाइफाइड का वैक्सीन छः महीने से आप लगा सकते हैं। सिंगल डोज सफिशेंट रहता है उसके लिए इम्यूनिटी तैयार करने के लिए। उसके बाद है हेपेटाइटिस ए का वैक्सीन, जो बरसात में बहुत बार गंदा पानी पीने की वजह से या बाहर का खाने की वजह से पीलिया होता है, तो उसका हेपेटाइटिस का ए का वैक्सीन है, वो एक साल के बाद आप दे सकते हैं। फ्लू का वैक्सीन हर साल दिया जाता है। शुरुआत में पहले साल नौ नौ साल तक अगर कोई बच्चा रहता है तो फ्लू का वैक्सीन का दो डोज दिया जाता है एक महीने के अंतराल में, और उसके बाद आप हर साल एक सिंगल डोज लगा सकते हैं, जो कि जनवरी के, जनवरी से मार्च महीने में लगाना चाहिए। ठीक है। जिन बच्चों में अगर कोई क्रोनिक लंग डिसीज है या हार्ट का बीमारी है तो ऐसे बच्चों में काफ़ी लंबे समय तक ये वैक्सीन दिया जाना चाहिए।
सर, बीच में जानना चाहूँगी कि मान लो किन्हीं कारणों से इन सब टीका लगाने से बच्चा वंचित रह गया तो आने वाले समय में जब वो युवा अवस्था में पहुंचेगा तो कौन सी बीमारियाँ उसको घेरेगी? क्योंकि सभी मैक्सिमम हर बच्चों का ही पालक होते हैं या उनका देख रेख करने वाला होता है, ऐसा नहीं है। कभी ना कोई बच्चा ऐसा छूट जाता है, रह ही जाता है, उनको कैसी परेशानी आती है?
उनको बीमारी जैसे डिप्थेरिया, डिप्थेरिया में डिप्थेरिया, टिटेनस, ये जो बीमारी रहती है, जैसे ट्यूबरक्यूलोसिस, जन्म के समय में हम बीसीजी वैक्सीन लगाते हैं, है ना, तो ये बीमारी हो सकती है। बीसीजी वैक्सीन लगाते हैं तो बहुत बार ये टीबी टीबी की बीमारी होने या ब्रेन में बीमारी होने की जो ये है परसेंटेज वो कम हो जाते हैं। पर जो बच्चे टीके से वंचित रह जाते हैं उनमें ये सारे बीमारी है, जैसे टिटेनस, हेपेटाइटिस, टाइफाइड, मल मिजल्स, ये सारी बीमारियाँ हो सकती है।
सर बहुत बहुत धन्यवाद आपने टीकाकरण को लेकर, टीकाकरण है क्या और कौन कौन से टीके लगना चाहिए आपने जानकारी दी। सर, बीते तीन वर्षों से कोविड ने काफ़ी कहर बरपाया हुआ है, ऐसे में कितनी ही प्रसव हॉस्पिटल्स में हुए हैं, आप बता सकते हैं कि कोविड के समय में जो प्रसव हुए उनमें किस तरह की परेशानियाँ आई?
परेशानी ये रही गई कि जो मदर कोविड पॉजिटिव पाई गई उनमें बहुत बार तो डिलीवरी के लिए सही जगह नहीं मिली, या जो डॉक्टर जहाँ पे भी नॉर्मली डिलीवरी कराते थे वहाँ पे जगह नहीं मिली, क्योंकि कोविड के लिए अति अतिरिक्त जगह चाहिए, उसको आइसोलेशन के लिए रूम चाहिए, और आगे जाकर न्यूनेट के लिए भी आईसीयू का अगर कोई गरज पड़ती तो उसके लिए भी आईसीयू की गरज होती है, पर सारे जगह ये फैसिलिटी अवेलेबल नहीं होती है। तो कोविड के कारण जो डिलीवरी है उसके लिए लोगों को काफ़ी परेशानी झेलनी पड़ी है। जैसे अगर डिलीवरी अगर भिलाई में पॉसिबल हुई तो वो रायपुर में कराना पड़ा या काफ़ी दूर लेकर उनको जाना पड़ा, उसके कारण डिले होने के कारण बच्चों में भी कोई डिलीवरी के समय तकलीफें हुई है।
तो ये सारी परेशानी हुई है। और माँ को अगर कोविड होता है तो बच्चे को दूर रखा गया, कुछ वजह से कि बुखार आने की वजह से बच्चे को दूर रखा गया, जिसकी वजह से माँ और बच्चे का जो बॉन्ड होना चाहिए डिलीवरी के समय उसमें काफ़ी तकलीफ हुई।
स्वदेश सर बैठे हैं, हमारी बातें सुन रहे हैं। अब हम उनसे जानना चाहेंगे कि जो न्यू बॉर्न नवजात बच्चे होते हैं उनका रख रखाव कैसा करना चाहिए।
नवजात शिशु का रख रखाव अक्सर पेरेंट्स का ये क्वेश्चन होता है कि घर ले जाते समय वो लोग पूछते हैं कि इसको घर पे कैसे रखना है। तो बच्चे को कई लोग पूरा कवर करके रख देते हैं, अच्छे से दो तीन लेयर्स में कपड़े ढक के रख देते हैं। तो मेरा उन सब लोगों को सलाह है कि बच्चे को ढकना है, डेफिनेटली ढकना है, मगर इतना ना ढकें कि बच्चा गर्म हो जाए। आपको कैसे चेक करना है कि बच्चा ठीक है आपका? आपकी जो त्वचा का, हमारा जो टेम्परेचर होता है नॉर्मल, वही बच्चे का टेम्परेचर होता है। हम दोनों के टेम्परेचर में डिफरेंस नहीं है। तो हम अगर हमारे हाथ अगर ठीक ठीक वार्म हैं तो हम बच्चे को टच करके देखें, उसके एब्डोमेन को, पेट को टच करके देखें, जितना वार्म वो है हमारा हाथ भी उतना वार्म है, लगभग उतना है, तो ठीक है। अगर वो ज़्यादा गर्म हो रहा है तो थोड़ा सा खोलना है बच्चे को, अगर वो ठंडा लग रहा है तो उसको कवर करना है। साथ में मौसम का भी ध्यान रखना है, अगर मौसम ठंडा हो रहा है, बारिश हो रही है, सर्दियों की ऋतु है, तो उस समय बच्चे को थोड़ा कवर करना है। कैप हमेशा पहनाना है, कैप पहनाना, हाथों पैरों के मोजे भी पहनाना है। अगर मौसम गर्म है, जैसे अभी गर्मी के दिन आने वाले हैं या अभी चल ही रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में बहुत ज़्यादा कवर करने की ज़रूरत नहीं है, उसको थोड़ा सा टच करके देखें। अगर बच्चा ठीक लग रहा है, आपकी स्किन का टेम्परेचर के बराबर बच्चे का भी टेम्परेचर है, तो वो ठीक है, लगभग ठीक है। साथ ही एक और बात कहना चाहूँगा कि अगर पेट गर्म है और हाथ पैर ठंडे हैं बच्चे के, तो इसका मतलब है कि उसका टेम्परेचर लॉस हो रहा है। ऐसी कंडीशन में उसके हाथ पैरों को कवर करना है, क्योंकि जितना गर्म पेट है उतना ही गर्म बच्चे के हाथ पैर भी होने चाहिए। फिर कुछ और बातें आती हैं, जैसे लोग पूछते हैं कि बच्चे को नहलाना कब है, तो नाभि में जो कॉर्ड लगा है वो कॉर्ड जब तक गिरता नहीं है वो सात से दस दिनों में सूख के अपने आप गिर जाता है। उसके बाद हल्का गीला रहता है एक दो दिनों के लिए, फिर सूख जाता है। तो इतने समय हमें वेट करना है। इसके पहले आप गुनगुने पानी से, कॉटन के कपड़े से स्पॉन्जिंग करिए, तेल लगाइए, मगर नहलाइए मत। नहलाना कब है? जब ये कॉर्ड गिर गया है और वो नाभि सूख गई है। कॉर्ड केयर बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने पेरीफेरीज में कुछ केसेस देखे हैं जहाँ पे गांव वगैरह में पुराने जो हमारे दादी नानी होते थे उनका कल्चर था कि उसमें गोबर लगा देते थे या कंडे से उसको रब करते थे। तो कुछ ऐसे बच्चे देखे हैं जिनको नाभि के एरिया में कीड़े पड़ जाते हैं, जो छोटे छोटे चलने वाले जो कीड़े होते हैं वो हो जाते थे। तो ये हमेशा ध्यान रखना है, आपको नाभि में कुछ भी नहीं लगाना है, कोई क्रीम, कोई पाउडर, कोई तेल, कुछ भी लगाने की आवश्यकता नहीं है। नाभि को ड्राई रखना है, जैसा है वैसा छोड़ देना है, अपने आप सात से दस दिनों में गिर जाएगा, फिर वो जो गीला हिस्सा है वो भी सूख जाएगा। तो सभी से यही अपील करूँगा कि उसमें कुछ भी लगाएं नहीं। साथ में लोगों का सवाल होता है कि तेल कौन सा लगाना है, पाउडर कौन सा लगाना है बच्चे को। तो जो रिसर्च में निकल के आया है वो सेफ़ है केवल नारियल का तेल। तो नारियल का तेल जो इजीली अवेलेबल है सभी जगह वही लगाएं। इसके अलावा बहुत सारी ब्रांडिंग होती है, बहुत सारी मार्केटिंग होती है, आपको ज़्यादा चीज़ों में नहीं फंसना है। नारियल का तेल बच्चों के लिए पूरी तरह से सेफ़ है।
कुछ तेल हैं जो मना किए गए हैं, जैसे कि ऑलिव ऑयल, लौंग का जो तेल होता है और सरसों का तेल, ये बच्चे को नहीं लगाना चाहिए, इससे स्किन धीरे धीरे उसकी ख़राब होती है। और साथ में जब दूध पिलाते हैं बच्चे को तो डकार दिलाना आवश्यक है। बच्चा कितनी बार सूसू पॉटी कर रहा है वो देखना आवश्यक है। सूसू अगर यूरिन अगर बच्चा दिन में छः से आठ बार कर रहा है तो मतलब ठीक है, छः आठ बार यूरिन कर रहा है तो अच्छा है। आमतौर पे बच्चे ज़्यादा ही यूरिन करते हैं, बट मिनिमम छः बार करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें देखनी है।
एक सवाल सबके मन में बहुत रहता है, वो ये कि जब बच्चा पैदा होता है, दूध तो उसे माँ पिलाती, स्तनपान कराती है, लेकिन बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि पानी उसे नहीं पिलाना। और ये सभी में ये एक वो कौतूहल है कि इन्हें क्यों नहीं पिलाना है। बता सकेंगे कि क्यों, किन कारणों से पानी पिलाने मना किया जाता है?
जी। माँ के दूध में पर्याप्त मात्रा में पानी होता है। पानी की कमी होगी तो बच्चा छः बार से कम यूरिन करेगा, है ना। अगर बच्चा अच्छे से दूध पी रहा है तो उसको पर्याप्त मात्रा में पानी मिल जाता है, उसको अलग से पानी देने की कोई आवश्यकता नहीं होती। इसी सवाल से जुड़ा हुआ एक और सवाल आता है, लोगों का रहता है कि जन्म घुट्टी पिला सकते हैं क्या, शहद पिला सकते हैं क्या? बहुत कॉमन क्वेश्चन है, बहुत लोग पूछते हैं। एजुकेटेड फैमिली अच्छे अच्छे घरों में बच्चे को शहद पिला दिया जाता है। शहद में एक बैक्टीरिया होता है स्टेफाइलोकोकस ऑरियस। अगर वो बैक्टीरिया उस शहद में उस समय मौजूद है तो वो बच्चे को बहुत घातक बीमारियाँ कर सकता है, शरीर में पस पड़ सकता है, जानलेवा भी हो सकता है, बहुत खतरनाक होता है। इसलिए हम सलाह देते हैं कि एक साल से छोटे बच्चों को शहद ना ही पिलाएं। साथ में जन्म घुट्टी, इसकी कोई आवश्यकता नहीं होती। माँ के दूध से बड़ी जन्म घुट्टी कुछ नहीं होती। माँ का दूध पिलाएं, उससे वो अमृत के समान ही है, जो कहा जाता है वो बिल्कुल अमृत है। माँ के दूध के से बड़ा कुछ भी नहीं है, तो वही पिलाना है।
सर, बी एम शाह हॉस्पिटल में आप दोनों अभी कार्यरत हैं और कई सारे प्रसव जो मामले आते हैं, प्रसव कराते, कल भी हम आपके वहाँ हॉस्पिटल का जब आप ओटी पे थे तो बी एम शाह हॉस्पिटल में प्रसव पीड़ा से कराहती महिला के लिए, नवजात बच्चे के लिए ट्रीटमेंट से लेकर प्रसव की क्या क्या सुविधाएं उपलब्ध है?
देखिए, प्रसव के लिए जो सुविधा होना चाहिए वो सारी सुविधा हमारे बीएमसी हॉस्पिटल में अवेलेबल है। जैसे लेबर रूम, नॉर्मल डिलीवरी अगर कराना है उसके लिए भी सुविधा उपलब्ध है। ऑपरेशन थिएटर जहाँ सिजेरियन सेक्शन होता है वो भी अवेलेबल है। बाकी जिस इस प्रसव के लिए जो टीम लगती है, जैसे मेडिसिन के डॉक्टर, फिजिशियन, एनेस्थेसिया के डॉक्टर, पीडियाट्रिशियन, गायनेकोलॉजिस्ट, ये सारी टीम हमेशा समय पर अवेलेबल होती है। जैसे ही हमें लगता है कि पेशेंट आ गया तो तुरंत सब लोगों को बुलाया जाता है और जो भी उनका रिक्वायरमेंट है, जैसे मेडिसिन के डॉक्टर को दिखाना है या पीडियाट्रिशियन के डॉक्टर को दिखाना है तो वो तुरंत वहाँ आ जाते हैं। बच्चा पैदा होने के बाद उसको एनआईसीयू में रखने की अगर गरज पड़ती तो वो भी सुविधा हमारे पास है। एनआईसीयू में जो वेंटिलेटर है, फोटोथेरेपी की यूनिट है, ऑक्सीजन की सारी सुविधा हमारी इसमें अवेलेबल है।
सर आप बताएँ, स्वदेश सर, बी एम शाह हॉस्पिटल की सुविधाएँ जो बच्चों को, नवजात बच्चों को और जो नवजात की माँ रहती है उसके लिए।
जैसा कि हम जैसा कि हमारे कलीग डॉक्टर भूपेंद्र साहब ने कहा कि बच्चे को और माँ को प्रसव के समय कई तकलीफ़ें होती हैं तो उसके लिए एक टीम वर्क लगता है। तो हमारे हॉस्पिटल में पूरा टीम वर्क अवेलेबल है, एनेस्थेटिस्ट हैं, मेडिसिन अगर ज़रूरत पड़ती है, माँ को कभी स्किन के इश्यूज आते हैं तो डर्मेटोलॉजिस्ट हैं, साथ में जो इमरजेंसी से डील करने के लिए टीम चाहिए, गायनेकोलॉजिस्ट की जो टीम चाहिए, वो हमारे यहाँ अवेलेबल है। बच्चा जब डिलीवर्ड होता है उस समय हमेशा वहाँ पूरी टीम अवेलेबल होती है, गायनेकोलॉजिस्ट होते हैं, साथ में पीडियाट्रिशियंस होते हैं। तो अगर किसी बच्चे को ज़रूरत पड़ती है तो हम एन में रखते भी हैं। एन में हमारे पास सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, जो आवश्यक मशीनें हैं, एक अच्छे एन में जो होना चाहिए वो लगभग सभी कुछ अवेलेबल है हमारे पास अभी। तो बेसिकली एक टीम वर्क चाहिए होता है किसी भी डिसीज़ से उभरने के लिए, किसी भी चीज़ के लिए। तो प्रसव के समय जो चीज़ें चाहिए वो सभी हमारे पास अवेलेबल हैं और 24 घंटे अवेलेबल हैं। अगर इमरजेंसी कभी भी होती है तो रात में भी पूरी टीम अवेलेबल हो जाती है।
और इसी के साथ ही मैं दोनों डॉक्टर्स, डॉक्टर स्वदेश वर्मा सर और भूपेंद्र ढवले सर का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, आप हमारे स्टूडियो में आए। और क्योंकि बच्चा जो है घर का चिराग होता है, बच्चों से काफ़ी अपेक्षाएँ होती है, उसे संबंधित आपने बीमारियों के और किस किस तरह का उपचार है करना चाहिए ये बताया। नमस्कार।